Hello everyone, welcome to my channel Current Affairs with Anuradha. आज मैं आप लोग के साथ NIRF Ranking 2021 discuss करूंगी। अभी रिसेंटली Ministry of Education के द्वारा NIRF, NIRF Ranking जो है वो रिलीज किया गया है। पहले मैं आपको इसका फुल फॉर्म बता देती हूँ। इसका फुल फॉर्म है National Institutional ranking framework. अभी रिसेंटली इसका 6th Edition release किया गया है। आज की इस वीडियो में हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे, किन किन कैटेगरीज में कौन कौन सी इंस्टीट्यूशन टॉप पोजीशन पे है। इवन मैं आपके साथ टॉप 3 डिस्कस करूंगी। अगर आप इस बार का NIRF Ranking देखिएगा तो इसमें मोर देन सिक्सटी, सॉरी, 6000 प्लस जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है हमारी कंट्री के, उन्होंने इस रैंकिंग में पार्टिसिपेट किया है, इनको इसमें इन्वॉल्व किया गया है। यहाँ पे डिफरेंट पैरामीटर्स हैं, डिफरेंट पैरामीटर्स के बेसिस पे यहाँ पे रैंकिंग दी जाती है। आज की इस वीडियो में इस टॉपिक को हम लोग डिटेल में करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट होता है रैंकिंग वगैरह एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और अपकमिंग डेज में मैं आप लोगों के लिए लास्ट 6 मंथ के जितने भी मैं टॉपिक करा रही थी उनका अपडेटेड वर्जन सितंबर तक आपको अपडेट कर दूंगी। रिसेंटली मैंने आप लोगों के लिए सितंबर का पीडीएफ अपलोड करा है, अगर आपने नहीं देखा है तो ऊपर आई कार्ड में लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, एक बार जा करके आप जरूर देख लीजिएगा। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बेल बटन को भी प्रेस करके जाइए ताकि मेरे जितने भी अपकमिंग वीडियोस हों उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए। Let's start. चलिए सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि NIRF Ranking को लेकर के न्यूज़ में क्या था। देखिए रिसेंटली Ministry of Education के द्वारा NIRF Ranking का जो 6th Edition है वो रिसेंटली रिलीज किया गया है। 2015 से ये HRD मिनिस्ट्री के द्वारा रिलीज किया जा रहा था, Ministry of Human Resource and Development के द्वारा सितंबर 2015 से रिलीज किया जा रहा था। अब जो जिसको HRD मिनिस्ट्री का नेम चेंज हो गया है, Ministry of Education कर दिया गया है। तो अब जो ये रैंकिंग है वो Ministry of Education के द्वारा इस साल रिलीज किया गया है। देखिए ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एफर्ट है गवर्नमेंट के द्वारा, जिसके अंदर जितने भी इंडिया के अंदर जितने भी हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में, लाइक इंजीनियरिंग में ओवरऑल कैटेगरीज है, यहाँ पे यहाँ पे आपको फार्मा का कैटेगरी है, आर्टी आर्किटेक्चर का है, मेडिकल का है, बहुत सारे कैटेगरीज है। इसमें टॉप जो इंस्टीट्यूशंस है उनको रैंकिंग दी गई है। इस बार अगर आप देखिएगा तो इसमें 6000 प्लस इंस्टीट्यूशन को इसमें इन्वॉल्व किया गया है, उनको डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर्स के बेसिस पे रैंकिंग दी गई है। देखिए 2015 से स्टार्ट हुआ था, 2016 में इसमें आपको university कैटेगरी था as well as for 3 domain specific ranking था। यहाँ पे इंजीनियरिंग, मैनेजमेंट एंड फार्मेसी, ये तीन ही डोमेन्स थे। लेकिन इन 6 साल के पीरियड में यहाँ पे बहुत सारी कैटेगरीज इन्वॉल्व हुई हैं। यहाँ पे 3 new categories and 5 new subjects domain were added to bring the total tally to 4 more categories, namely overall university, college, research institution and 7 subjects. अगर आप ये 7 सब्जेक्ट्स देखिएगा तो ये आपको है engineering, management, pharma, architecture, medical, law and dental. ये 7 कैटेगरीज है। इन कैटेगरीज में आपको जो जो हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस है उनको रैंकिंग दी जाती है। अगर मैं आपको 2021 एडिशन का बताऊँ तो इस बार पहली बार जो रिसर्च इंस्टीट्यूशंस हैं उनको इसमें NIRF Ranking में रैंकिंग दी गई है रिसर्च इंस्टीट्यूशंस को।
देखिए, अगर मैं आपको बताऊं तो NIRF ranking जो है वो आपको 5 बेसिक पैरामीटर्स है जिनके बेसिस पे यहाँ पे असेसमेंट किया जाता है। And these parameters are teaching, learning and resources, जिसको हम TLR बोलते हैं, research and professional practices RP, graduation outcomes, outreach and inclusivity, peer perceptions. ये 5 पैरामीटर्स है जिनके बेसिस पे यहाँ पे आपको रैंकिंग दी जाती है। अगर आप NIRF ranking में देखिएगा तो यहाँ पे 11 कैटेगरीज है, जिन ये कैटेगरीज है आपको overall national ranking, university, engineering, college, medical, management, pharma, law, architecture, dental and research. ये फाइव सॉरी 11 कैटेगरीज हैं जहाँ पे आपको 5 पैरामीटर्स के बेसिस पे रैंकिंग दी जाती है। अगर आप इस साल देखिएगा तो 6000 प्लस इंस्टीट्यूशन ने NIRF ranking में पार्टिसिपेट करा है। और इस बार अगर आप देखिएगा इस बार का हाईलाइट, तो इस बार पहली बार रिसर्च इंस्टीट्यूशन को NIRF ranking के तहत इंक्लूड किया गया है। अब मैं आपके साथ आगे डिस्कस करूंगी कि किस किस कैटेगरी में कौन कौन से जो कॉलेजेस हैं, कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि जिनको टॉप रैंक दिया गया है। क्योंकि अगर आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखिएगा ना तो आपसे यही पूछा जाता है कि इंडिया के कौन कौन सी इंस्टीट्यूट का किस किस कैटेगरीज में टॉप रैंक है। तो आगे मैं आपके साथ इन पॉइंट्स को डिस्कस करूंगी। चलिए अब हम लोग डिस्कस करते हैं हाईलाइट ऑफ इंडिया रैंकिंग 2021। देखिए, मैंने आपको पहले बताया था कि 11 कैटेगरीज में यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस को रैंकिंग दी गई है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखिएगा तो यहाँ पर रैंकिंग ही इंपॉर्टेंट है, कौन सा कॉलेज, कौन सा यूनिवर्सिटी किस कैटेगरी में टॉप रैंक पे है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यही इंपॉर्टेंट है। अगर मैं आपको बताऊँ तो ओवरऑल कैटेगरी में IIT Madras followed by IISc Bangalore and IIT Bombay, ये 3 जो है वो आपको टॉप के 3 हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है ओवरऑल कैटेगरी में। अगर आप यूनिवर्सिटी में देखिएगा तो IISc Bangalore जो है वो top category top top sorry top university है। रिसर्च इंस्टीट्यूशन जिसको पहली बार इसमें इंक्लूड किया गया है, इसमें IISc Bangalore जो है वो ranked the best research institution. अगर आप कॉलेजेस में देखिएगा तो मिरांडा कॉलेज जो है, मिरांडा कॉलेज दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर है, ये आपको फर्स्ट पोजीशन पे है, लगातार 5 सालों से मिरांडा कॉलेज फर्स्ट पोजीशन है कॉलेज कैटेगरी में, followed by Lady Shri Ram for women and Loyola colleges. अगर आप इंजीनियरिंग में देखिएगा तो IIT Madras जो है वो इस साल भी टॉप पोजीशन पे रहा है। चलिए अब हम मैनेजमेंट कैटेगरी पे देखते हैं। अगर आप मैनेजमेंट में देखिएगा तो IIM Ahmedabad जो है वो रैंक्ड 1 है। मेडिकल में देखिएगा तो AIIMS New Delhi, All India Institute of Medical Science top position पे है और लगातार चौथे साल मेडिकल कैटेगरी में ये आपको टॉप पोजीशन पे है। फार्मा में अगर आप देखिएगा तो जामिया हमदर्द टॉप है फार्मा में, सब्जेक्ट फॉर 3 कॉन्जिक्यूटिव ईयर्स है, ये लगातार 3 सालों से टॉप पोजीशन पे है जामिया हमदर्द जो है। अगर आप आर्किटेक्चर में देखिएगा तो IIT Roorkee जो है वो टॉप पोजीशन पे है। पहली बार आर्किटेक्चर में IIT Roorkee जो है इसको टॉप स्लॉट दिया गया है। अगर आप लॉ में देखिएगा तो National Law School of India University Bangalore में है, ये आपको टॉप पोजीशन पे है लगातार 4 सालों से। ये जो आपको National Law School of India University है बैंगलोर का, ये आपको लगातार लॉ कैटेगरी में 4 सालों से टॉप पोजीशन पे है। वहीं अगर आप डेंटल में देखिएगा तो Manipal College of Dental Science मणिपाल का है, ये आपको फर्स्ट पोजीशन इसको डेंटल कैटेगरी में दिया गया है। तो अगर आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखिएगा तो आपको यही पूछा जाता है कि आपको ये कौन सा एडिशन था NIRF का, तो ये आपको 6th Edition था। पहला एडिशन 2015 में इंक्लूड किया गया था। इस बार का सबसे इंपॉर्टेंट हाईलाइट है कि इस बार पहली बार रिसर्च इंस्टीट्यूशन को इसमें इंक्लूड किया गया है। ये जो रैंकिंग है वो आपको Ministry of Education के द्वारा रिलीज किया जाता है और यहाँ पे आपको 11 कैटेगरीज में जो डिफरेंट डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस को रैंकिंग दी गई है, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको मैंने सारी चीज़ें NIRF से रिलेटेड कवर करा दिया है। किसी पॉइंट पे कुछ भी डाउट होगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इसका पीडीएफ आपको मैं जल्द से जल्द अपने टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगी। बहुत लोग मुझे टेलीग्राम का लिंक पूछते हैं, लिंक मुझसे मांगते हैं बार बार। मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल के अबाउट में जाइएगा तो वहाँ पे मैंने आपको टेलीग्राम का और फेसबुक, इंस्टाग्राम तीनों का आपको लिंक वहाँ पे प्रोवाइड करा हुआ है, आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल बटन को भी प्रेस करके जाइए ताकि मेरे जितने भी अपकमिंग वीडियोस होंगे उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए। Thank you.